Hi guys, welcome to MBA Pathshala. So first of all आप लोगों को पता ही होगा कि ये हमारा दूसरा session है, ठीक है। This is our second session guys, and अपने सेकंड session में हम लोग Coding-Decoding कंटिन्यू करेंगे। इसका फर्स्ट session आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। गाइस इन सेशंस को आप शेयर करो उन सभी लोगों के साथ जो लोग किसी भी मैनेजमेंट एंट्रेंस exam को टारगेट कर रहे हैं। जैसे अगर कोई महाराष्ट्र सीईटी को टारगेट कर रहा है, कोई CMAT को टारगेट कर रहा है, कोई SNAP को टारगेट कर रहा है, कोई NMAT को टारगेट कर रहा है, अगर कोई टिस को टारगेट कर रहा है, या अगर कोई सीएसयूटी को भी टारगेट कर रहा है, तो उन लोगों के लिए भी session बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। तो आप ये सेशंस उनके साथ शेयर कर सकते हैं guys. So this is our Telegram channel, official Telegram channel. ये हमारा ऑफिशियल Telegram channel है MBA Pathshala, आप इसको जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। एंड Telegram channel पर आपको इन सभी सेशंस की पीडीएफ मिल जाएगी और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। Do subscribe our YouTube channel. अगर आप लोगों ने अभी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो Coding-Decoding के कुछ टाइप्स मैंने आप लोगों को करा दिए थे, उससे ही आगे कंटिन्यू करेंगे गाइस। हाँ, जस्ट अ मिनट, जस्ट अ मिनट। तो कुछ टाइप्स मैं आपको ऑलरेडी कवर करा चुका था Coding-Decoding के, उससे आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो जहां तक मैंने करा दिया था उससे आगे कंटिन्यू करेंगे। या या यहां तक मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में कंप्लीट करा दिया था, ठीक है, इस वाले क्वेश्चन तक, तो इससे आगे कंटिन्यू करते हैं। ये टाइप हमारे पास एक नया टाइप है Coding-Decoding का, इसको देखते हैं। In a certain word 253, जो 253 का मतलब है वो क्या है, बुक्स आर ओल्ड, ठीक है। The meaning of 253 is books are old, ठीक है। फिर हमारे पास आगे क्या बोला जा रहा है हम लोगों को, 546, 546 का जो मीनिंग है वो क्या है, मैन मैन is old, ठीक है। और हमारे पास तीसरा क्या बोला जा रहा है हम लोगों को, यस 378, 378 का मतलब क्या है, बाय गुड बुक्स, ठीक है। ये हमारे पास तीन हमें लेट नंबर दिए हुए हैं, उन नंबर्स का वर्ड से कोई रिलेशन है। 253 मींस क्या है, book, books are old. The meaning of 546 is man is old and the meaning of 378 is buy good books. तो what stands for R in that code, where is R, where is R, R कहां पर है हमारे पास, ये रहा आर, ये रहा आर किसमें आ रहा है, 253 में से किसी एक नंबर का जो मतलब है वो आर है, क्योंकि ये these are three numbers 253, इन तीनों नंबर्स में से कोई एक नंबर तो बुक्स के लिए आता है, कोई एक आर के लिए आता है, कोई एक ओल्ड के लिए आता है। अब इन तीनों का यूज करके 253 का मतलब बुक्स आर ओल्ड है, 546 का मीनिंग मैन is old है, 378 का मीनिंग क्या है, बाय गुड बुक्स है। तो एक बार मैं इसको detail में एक्सप्लेन कर देता हूं ताकि नेक्स्ट क्वेश्चन से आप लोग कोई प्रॉब्लम ना हो। देखो 253, 253 का मतलब क्या है, बुक्स आर ओल्ड, ठीक है, बुक्स आर ओल्ड, ठीक है। 546 का मीनिंग क्या है, 546 का मीनिंग क्या है, man is old, man is old. And 378 का मीनिंग क्या है, 378 का मीनिंग क्या है, बाय गुड बुक्स, Buy good books. तो ये हमें दिया हुआ है, ठीक है। We have to find the, uh, what stands for R. R किसके लिए स्टैंड करता है अपने को बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, यहाँ पर अगर आप थोड़ा ध्यान से देख पा रहे हो, कॉमन देखो, यहाँ पर भी फाइव है, फाइव यहाँ पर भी है, इन दोनों में फाइव है, इन दोनों में फाइव है, तो फाइव यहाँ पर कौन सा वर्ड कॉमन है? आ, इन दोनों इन दोनों सेंटेंस में books are old, man is old, तो ओल्ड इज कॉमन, तो it means five is for old, it means five is for old. इन दोनों two five three and five four six में फाइव इज कॉमन और उधर ओल्ड इज कॉमन, तो ये क्लियर हो गया है। जो नंबर फाइव है वो ओल्ड के लिए यूज होता है, नंबर फाइव जो होता है वो ओल्ड के लिए यूज होता है, ये बात अपने को बिल्कुल समझ में आ चुकी है, ठीक है। अगर मैं आगे बढ़ता हूं गाइस, ठीक है, टू फाइव थ्री इस वाले में देखो और थ्री सेवन एट में, two five three and three seven eight, two five three और थ्री सेवन एट में थ्री इज कॉमन, थ्री यहां पर भी है, थ्री यहां पर भी है। बुक्स आर ओल्ड एंड यहां पर बाय गुड बुक्स, तो अगर हम देखते हैं two five three and three seven eight में, in two five three and three seven eight books is common, तो डेफिनेटली जो थ्री है वो किसके लिए है, बुक्स के लिए है। थ्री यहां पर भी है और बुक्स यहां पर भी है, बात समझ में आती है अपन लोगों को। So three is for books, three is for books, ये बात भी अपने को बिल्कुल क्लियर है। गाइस मुझे बताओ, if five is for old and three is for book, then definitely two किसके लिए होगा, देन डेफिनेटली टू किसके लिए होगा, two is for R, two किसके लिए होगा, आर के लिए होगा। और उसने मुझसे आर का ही पूछा गया है, मुझसे पूछा भी आर का ही जा रहा है, तो आवर आंसर इज टू। तो here option two is the answer, here option two is the answer. Getting my point, ठीक है, गेटिंग माय पॉइंट। अच्छा, फोर सिक्स को लेके मैं नहीं बता सकता कि फोर मैन के लिए होगा या सिक्स मैन के लिए होगा, ऐसे सेवन और एट में से मैं नहीं बता सकता कि बाय किसके लिए होगा, गुड किसके लिए होगा, ठीक है, क्योंकि ऐसा कोई कॉमन नहीं है। कॉमन पहले देखा, अगर मैंने देखा two five three and five four six में फाइव इज कॉमन, यहां पर फाइव किसके लिए है, ओल्ड के लिए, यहां पर ही फाइव किसके लिए, ओल्ड के लिए, ओल्ड इधर कॉमन है, फाइव इधर कॉमन है। फिर पहले वाले नंबर में और लास्ट वाले नंबर में थ्री कॉमन था, इधर देखा तो बुक्स इधर भी आता है, इधर देखा तो बुक्स इधर भी आता है, तो it means three is for books. अगर फाइव ओल्ड के लिए है, थ्री बुक्स के लिए है, फाइव ओल्ड के लिए है, थ्री बुक्स है, तो डेफिनेटली टू के लिए क्या होगा, आर होगा। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था। इस तरह के क्वेश्चन थोड़े ट्रेंड में आ जाते हैं, बट ये भी हमारे Coding-Decoding के अंदर ही कवर होते हैं, ठीक है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन था आज का। दूसरा क्वेश्चन देखते हैं इसका, ठीक है, या एक बार इसको देखो जल्दी से, ठीक है। हाँ, ये सारे के सारे क्वेश्चन जब भी आप देखते हो ना, तो आप लोग तो वीडियो पॉज करके भी क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है। वीडियो पॉज करो, क्वेश्चन सॉल्व करो, नहीं होता तो फिर मेरा सॉल्यूशन देख लो, ठीक है। या देखो अब इसको अब मैं लिखूंगा नहीं, लिखने में बहुत टाइम वेस्ट होता है, ठीक है, यहीं पर सॉल्व करेंगे इसको। In a certain coded language hit का टॉम, हिट का Tom is written as tie the shoes, ठीक है, हिट का नोट, हिट का Tom is written as tie the note, ठीक है, कालो Ford is written as shoes of leather. अब अगर मैं देखता हूं तो शूज यहां पर भी आ गया, शूज यहां पर भी आ गया। अगर मैं अब ध्यान से देखता हूं गाइस, तो थोड़ा सा ध्यान से देखना है आप लोगों को, थोड़ा सा ध्यान से देखो, कालो Ford and shoes of leather, कालो फोर्ड एंड हिट का टॉम, हिट का टॉम एंड कालो फोर्ड, हिट का टॉम एंड कालो फोर्ड में का is common, तो डेफिनेटली जो का है वो किसके लिए है, का किसके लिए है, का, का। इनमें वर्ड कौन सा कॉमन है, tie the shoes and shoes of leather, तो शूज is common. इधर क्या कॉमन आ रहा है, शूज आ रहा है, तो का is for shoes, का is for shoes, getting my point. का का मतलब क्या होता है, शूज होता है, ठीक है, मतलब लैंग्वेज में इसमें जो ये अलग इसमें Coding-Decoding दे रखा है यहाँ पर, ठीक है। लो टीन लोट, लो टीन लोट जो हमें थर्ड दिया हुआ है, लो टीन लोट is written as leather and rexine. अब लेदर यहां पर भी है, लेदर यहां पर भी है, तो यहां पर क्या था, कालो फोर्ड एंड लो टीन लोट, कालो फोर्ड लो टीन लोट में लो is common, तो लो कॉमन है, उधर लेदर कॉमन है, तो it means low is for leather, it means low is for leather. इसको भी लिख लेते हैं, low is for leather, low is for leather, ठीक है। उसने हमसे पूछा क्या है, how is off written in this language, off का क्या होगा, ठीक है, देख लेंगे अभी। अब मुझे पता है का लो, ठीक है, मुझे का भी पता लग गया, लो भी पता लग गया, ठीक है, का भी पता लग गया, लो भी पता लग गया। उसने मुझसे ऑफ पूछा है, तो जस्ट फोकस ऑन this, इस पे फोकस करो, इस पे फोकस करो। का लो फोर्ड, का लो फोर्ड is written है शूज ऑफ लेदर। अब शूज का क्या होता है, का होता है, शूज का का होता है, लो का लेदर होता है, तो फोर्ड किसके लिए होगा, ऑफ के लिए होगा, तो Ford is for off, Ford is for off. ये बात समझ में आती है आप लोगों को, ठीक है, फोर्ड is for off, यहां तक की बात आप लोगों को समझ में आती है क्या, जरा मुझे बताओ, ठीक है। और कहीं तो ऑफ आया ही नहीं था, यहां पर टाई the shoes था, यहां पर शूज ऑफ लेदर था, यहां पर लेदर एंड एक्सीन था, ऑफ इसी में था। और अगर मैं ऑफ का देखता हूं यहां पर का लो फोर्ड, इनमें देखो का यहां पर भी है, हिट का टोम में भी का है, कालो फोर्ड में भी का है। इनका देखें तो टाई the shoes था, यहां था शूज ऑफ लेदर, दोनों में शूज कॉमन था, तो डेफिनेटली का is for shoes. Low tin lot and कालो फोर्ड, दोनों में लो कॉमन है, और कौन सा वर्ड कॉमन आ रहा है, लेदर कॉमन आ रहा है, तो definitely low is for leather. अगर लो लेदर के लिए है, का शूज के लिए है, तो डेफिनेटली फोर्ड किसके लिए होगा, ऑफ के लिए होगा। That is why the, uh, off, off coding of off is Ford, coding of off is Ford. Definitely option A is the correct answer here. I hope आपको ये भी समझ में आया होगा, ठीक है। ये अलग तरह की थोड़ी Coding-Decoding है, होप सो आप लोगों को समझ में आ भी रहा होगा कि मैं यहाँ पर कर क्या रहा हूँ, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो हमारा थर्ड क्वेश्चन है, एक बार इसको देखिए, ये थर्ड क्वेश्चन क्या बोला जा रहा है गाइस।
एक बार इस थर्ड क्वेश्चन को देखो क्या बोला जा रहा है, ठीक है। चलिए ठीक है, in a certain code go home, go home का जो कोडिंग है, in a certain code go home is written as ताना, नाइस लिटिल होम, नाइस। मैं अलग-अलग कलर से शेड करता हूं इसलिए आपको देखना भी चाहिए कि अलग-अलग कलर उदित क्यों यूज कर रहे हैं यहां पर। नाइस लिटिल होम, होम यहां पर भी, होम यहां पर भी, तुरंत हिट होना चाहिए, दोनों में होम कॉमन है। Nice little home is written as नाजापा, nice little home is written as नाजापा, नाजापा। How is go written in that code? How is go written in that code? Go home and nice little home, go home and nice little home, which word is common here? In go home and nice little home, home is common. Home क्या है इसमें? कॉमन है। अगर इसमें होम कॉमन है तो इनकी कोडिंग में क्या कॉमन है? गो होम का जो कोडिंग था वो टाना था, नाइस लिटिल होम का कोडिंग क्या था? ना जा पा। तो ना इज कॉमन, ना इज कॉमन, ना इन दोनों में कॉमन है, ना यहां पर भी आ रहा है, ना यहां पर भी आ रहा है। ना तो कोडिंग में कॉमन है और वर्ड में क्या कॉमन आ रहा है? होम यहां पर भी आ रहा है, होम यहां पर भी आ रहा है। तो ना इज फॉर होम, ना इज फॉर होम, ना का जो कोडिंग है वो क्या है? होम है। How is go written in that code? अगर ना का कोडिंग होम है, अगर ना का कोडिंग होम है, ना का जो कोडिंग है वो होम है, तो ता ना, ताना इज गो होम, तो ना is for home, then go का कितना होगा? ता होगा। देन गो का कितना होगा? ता होगा। एंड ता इज इन ऑप्शन ए, ता इज इन ऑप्शन ए। बताओ जरा, ता is in option A. I hope आपको समझ में आ रहा होगा। This was the third question on this same concept guys. बल्कि ये वाला सबसे इजी था, ये वाला सबसे इजी था, आपने देखा होगा दो दो वाले वर्ड थे यहाँ पर, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं गाइस। अब थोड़ा जितना हम लोगों ने अभी तक कवर कर लिया है, जितना अभी तक हम लोगों ने कवर कर लिया है, उनके बेसिस पर किस तरह के प्रीवियस क्वेश्चंस इन एग्जाम्स में आते हैं, ठीक, ठीक है। तो, आ, CMAT के लिए हर एक क्वेश्चन हर exam में आता है, क्वेश्चन हर exam में आएगा, बट जो मुझे यहाँ सामने मिला अभी मैंने वो क्वेश्चन डाल लिया है, ठीक है। तो अभी मैंने CMAT के दो तीन क्वेश्चन डाले हैं, आप लोग इनको जरूर देखिएगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है। जापान इज कोडेड एज, जापान का कोडिंग कितना है? जापान का जो कोडिंग है वो कितना है? K C S E S. This is the coding for Japan, ये जापान का कोडिंग है, ठीक है। अगर थोड़ा ध्यान दिया जाए, जे के बाद क्या आता है तो प्लस वन किया, A is on number one, C is on number three, तो प्लस टू हुआ।
पी क्यू आर दो मिसिंग है तो यहाँ पर प्लस थ्री हुआ, ठीक है। आपको पता भी होगा जो पी आता है वो सिक्सटीन नंबर पर आता है और जो एस आता है वो नाइनटीन नंबर पर आता है। A is on number one, E is on number five, तो यहाँ पर प्लस फाइव किया। एन कौन से नंबर पर आता है जल्दी पर फोर्टीन पर, एस किस पर आता है नाइनटीन पर, यहाँ पर प्लस फाइव किया। तो आप लोग समझ गए होंगे पहले में plus one, plus two, plus three, plus four, plus five. तो अब मुद्दा आता है जो हमसे पूछा जा रहा है। हमसे क्या पूछा जा रहा है? कैसल का मीनिंग पूछा जा रहा है। हमसे पूछा जा रहा है कैसल का मीनिंग पूछा जा रहा है कि कैसल का कोडिंग कितना होगा, मीनिंग नहीं कोडिंग पूछा जा रहा है, ठीक है। हाँ तो भैया हम भी वही काम करने में एक्सपर्ट है जो काम ये कर रहा है। यहाँ पर प्लस वन करना है, यहाँ पर प्लस टू करना है, यहाँ पर प्लस थ्री करना है, यहाँ पर plus four, plus five, plus six. जब आप इस क्वेश्चन को exam में करोगे, exam में करोगे तो आपको पता है कि यार पहले जो हमारे पास ऑप्शन दिया हुआ है इन सब में पहला लेटर डी है, तो डी के लिए चेक ही मत करो, कोई जरूरी नहीं है। अब सेकंड लेटर से चेक करो, यहाँ पर आई है, यहाँ पर जे है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर के है, तो सेकंड लेटर will decide कि क्या आएगा, सेकंड लेटर will decide क्या आएगा। तो मुझे पता है सी में प्लस वन करने पर तो डी आता, ए में प्लस टू करने पर सी आएगा। मेरा आंसर सी किसमें था भाई? ऑप्शन सी में, ये मेरा आंसर होगा। सीधी बात, पूरा का पूरा सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है। अभी मुझे पता था जो एस आता है वो 19 पर आता है, 19 प्लस थ्री कितना होता है 22, तो फिर क्या आएगा हमारा वी आएगा, ठीक है। तो वी था क्या हमारे पास, जरा देखो वी था यहाँ पर, चेक करने की जरूरत नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए टी किस पर आता है, ट्वेंटी पर आता है। इजोटी याद है? इजोटी मैंने बताया था आप लोगों को, अगर आप लोगों को इजोटी याद हो तो T is on twentieth number. अगर टी ट्वेंटी नंबर पर है तो ट्वेंटी प्लस फोर कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है। ट्वेंटी फोर पर क्या आता है हमारे पास, एक्स आता है। देख लो यहाँ पर भी एक्स है। ये करने की जरूरत नहीं है, मैं भले ही वेरीफाई कर रहा हूं इसको, ठीक है, आप लोगों को करने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही एल की जो नंबरिंग है उसमें पांच ऐड करोगे तो कितना आएगा, क्यू आएगा। ई फिफ्थ पर आता है, इलेवेंथ पर क्या आता है हमारे पास, ठीक है, इसको लिख लेंगे यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं। D C V X Q K is the coding for castle, ठीक है, कैसल का कोडिंग क्या होगा, D C V X Q K. So this was CMAT 2019 question. अगर हम बात करें CMAT 2019 में Coding-Decoding का ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कराना इसलिए जरूरी हो जाता है हमारे लिए, सो that बच्चों को आइडिया हो जाए कि exam में किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। होप सो आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं एक बार। इस क्वेश्चन को देखो आप लोग, अब यहां पर देखो ये कैसे होगा, ठीक है। ट्राई this one guys, इसको देखो एक बार। <clears throat> अब इसमें क्या बोला जा रहा है, इन अ सर्टेन कोड, ठीक है। देखो आप लोग घर बैठ के वीडियो देख रहे होते हो, ठीक है, तो बेस्ट वे is question देखा, पोज करा, खुद ट्राई करा, फिर मेरा तरीका देखा, इससे बहुत फायदे होते हैं, ठीक है। हाँ तो देखो जरा यहां पर क्या बोला जा रहा है, in a certain code ripple R I double P L E, जो रिपल की कोडिंग है वो कितनी है हमारे पास, six one double three eight two.
is the coding for ripple. Ripple का कोडिंग कितना है? Six one double three eight two is the coding for ripple, है ना। Life is written as eight nine two. अगर हम लाइफ का देखें एल आई एफ ई, जो लाइफ का कोडिंग है, जो लाइफ का कोडिंग है वो कितना है? Eight one nine two. The coding of life is eight one nine two. यहां तक की बात आपको क्लियर है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग चेक करो क्या इनमें जो हमसे पूछा जा रहा है, हमसे कोडिंग पूछा जा रहा है पिलर का कितना होगा। क्या पिलर के जो सारे के सारे लेटर्स हैं, पी है, आई है, डबल एल है, ई है, आर है, क्या रिपल और लाइफ में मिल जाएंगे क्या? यस, पी मिल जाएगा, आई मिल जाएगा, डबल एल मिल जाएगा, ई भी मिल जाएगा और आर भी मिल जाएगा, सब मिल जाएगा। तो कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है आपको, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है, बस यहां पर लिखना है और इनको मैच कराना है। और वैसे मेरे अकॉर्डिंग तो यहां पर पिलर में डबल एल आ रहा है, तो डेफिनेटली जो भी कोडिंग होगी उसके बीच के दो नंबर सेम होने चाहिए। बट दिक्कत ये है यहां पर भी डबल एट आया, यहां पर भी डबल एट आया, तो it means थोड़ी मेहनत कराना चाह रहा है। वैसे एल का पोजीशन एट ही होता है, एल का जो नंबरिंग है वो एट ही है। अब आई नंबरिंग, आई का नंबरिंग यहां पर भी वन था, यहां पर भी वन था, तो डेफिनेटली I का वन होगा। पी कहां पर आया था? यहां पर आया था, पी का दोनों जगह थ्री था, तो यहां पर थ्री आएगा। थ्री वन डबल एट एक ही ऑप्शन में है, option A, which is the correct answer to this question. This was CMAT 2019 question. ये वाला क्वेश्चन भी हमारे पास CMAT 2019 का था। I hope आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ रहा होगा कि यहां पर मैंने क्या किया है, ठीक है। होप सो आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। So this was CMAT 2019 question guys, ठीक है। देखो यार, ये ना क्वेश्चन सेग्रीगेट करना, टॉपिक वाइज पढ़ाना, फिर प्रीवियस और क्वेश्चन सेग्रीगेट करना, थोड़ा टाइम लगता है इन सब चीजों में, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, सबसे ज्यादा जरूरी ये है। ये वाला क्वेश्चन देखो, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन है। This was CMAT 2018 question, CMAT 2018 का क्वेश्चन है ये। अब इसको ट्राई करते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो जरा, थोड़ा मेहनत कराएगा ये, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेहनत करने के लिए हम रेडी हैं। F R I G H T E N S, frighten का जो उसने नंबर दिया हुआ है वो कितना दिया हुआ है? 106 दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है? 106 दिया हुआ है। सिमिलरली is written as 118, ऐसे सिमिलरली का दिया हुआ है S I M I L A R L Y. Similarly का कितना दिया हुआ है उसने? 118 दिया हुआ है सिमिलरली, ठीक है, इसका 118 दिया हुआ है। हमें बताना है डिमोनेटाइजेशन का क्या होगा, ठीक है। पहले इसको देख के रखते हैं। देखो लेटर का जो लेटर से नंबर्स में पहुंचा है, लेटर से नंबर्स में पहुंचा है, तो पहले मैं इन लेटर्स की नंबरिंग लिखूंगा यहां पर, ठीक है। एफ कौन से नंबर पर आता है? सिक्स नंबर पर आता है। आर कौन से नंबर पर आता है? आर जल्दी से बताओ, एट्टी नंबर पर आता है। इजोटी का यूज करता हूं मैं, मुझे पता है टी is on twentieth, तो आर उससे दो पहले आता है, आर एस टी, तो आर किस पे होगा? एटीन पर होगा। आई कौन से नंबर पर आता है जल्दी से बताओ, आपको पता होना चाहिए। आई जे के पता है ना, आई जे के, तो J is on tenth number, तो आई किस पर आएगा? नाइन्थ पर आएगा। जी कौन से नंबर पर आता है? ई एफ जी सेवेंथ पर आएगा। एच कौन से नंबर पर आएगा? एट पर आएगा। टी कौन से नंबर पर आएगा? ट्वेंटी पर आएगा। ई is on five. N कौन से नंबर पर आता है? एन ओ पी होता है, एन ओ पी होता है, ओ फिफ्टींथ पर आता है, तो एन फोर्टींथ पर आएगा। एस के बाद टी आता है, तो टी नाइनटीन पर है, ये टी ट्वेंटी पे तो नाइनटीन पर होगा। हाँ या ना? नंबरिंग इजोटी से बहुत ज्यादा इजी हो जाता है, तो इजोटी का रोल है गाइस, आप मानो ना मानो। अगर मैं इन सबको ऐड करता हूं गाइस, इन सबको ऐड करना, ये कितना बना? ट्वेंटी फोर बना, थर्टी थ्री बना, फोर्टी बना, फोर्टी एट बना, सिक्सटी एट बना, सिक्सटी एट और थर्टी एट, सिक्सटी एट और थर्टी एट कितना होता है? सिक्सटी एट और थर्टी एट, वन जीरो सिक्स। क्या वन जीरो सिक्स दिया था क्या? यस दिया है वन जीरो सिक्स। It means हमें करना क्या है, हर एक लेटर का नंबरिंग निकालना है और उसको ऐड करना है। हर एक लेटर का नंबरिंग निकालना है, उसको क्या करना है? ऐड करना है, ठीक है। आप लोग चेक कर लेना, मैंने तो किया हुआ है। सिमिलरली में भी यही कॉन्सेप्ट यूज हुआ है। एक एक वर्ड का आप लोग नंबरिंग निकालोगे, एक एक वर्ड का आप नंबरिंग निकालोगे। एस कौन से पर आता है जल्दी से बताओ? नाइनटीन पर आता है। आई कौन से पर आता है? नाइन पर आता है। एम किस पर आता है हमारे पास? थर्टीन पर आता है। I is on nine. L किस पर आता है? ट्वेल्व पर आता है, है ना। वन। आर किस पर आता है? एटीन पर आता है। फिर यहां पर आएगा ट्वेल्व, फिर यहां पर क्या आएगा? ट्वेंटी फाइव। इनको ऐड कर लो आप लोग। नाइनटीन प्लस नाइन कितना होता है? ट्वेंटी एट होता है। ट्वेंटी एट एंड थर्टीन कितना होता है? Forty one plus nine fifty, sixty two, sixty three, sixty three और थर्टी, नाइनटी थ्री, नाइनटी थ्री और ट्वेंटी फाइव कितना होता है? वन हंड्रेड एटीन, ठीक है। तो इन सभी का सम कितना हो जाएगा? इन सभी का सम कितना आ रहा है? वन हंड्रेड एटीन, जो कि क्वेश्चन में भी यही दिया हुआ है। डीमोनेटाइजेशन, इन सभी लेटर्स की नंबरिंग सबसे पहले लिखनी पड़ेगी, तभी जाके सोल्व हो पाएगा। डीमोनेटाइजेशन, डीमोनी, डीमोनेटाइजेशन, डीमोनेटाइजेशन थोड़ा बड़ा वर्ड है तो थोड़ी मैंने कहा था ना मेहनत कराएगा है, बट मेहनत से पीछे नहीं भागना है। मैंने बहुत बार बताया आप लोगों को क्लास में कि भैया लाइफ में ना एक टाइम ऐसा आता है, कभी भी आ जाए, आप कभी भी रेडी हो जाओ, आप लाइफ में कभी भी डिसाइड करोगे ना कि मुझे अब मेहनत करनी है, तो डेफिनेटली आपकी लाइफ तभी चेंज होनी शुरू हो जाएगी। वो आपको डिसाइड करना है कि कब तक आप अपने कंफर्ट जोन में रहना चाहते हो। अपने कंफर्ट जोन से जैसे ही बाहर निकलोगे तो आपकी लाइफ तुरंत चेंज हो जाएगी, आपको मेहनत करनी है बस, ठीक है, हाँ मेहनत करनी है। चलिए, D is on fourth place, E का फाइव आता है, इसका कितना आता है थर्टीन आएगा, ओ का कितना आता है फिफ्टीन आता है, फोर्टीन, आई का नाइन आएगा, टी का ट्वेंटी आएगा, फिर नाइन आएगा, एस का नाइनटीन आएगा, वन आएगा, टी का ट्वेंटी आएगा, नाइन आएगा, ओ का कितना आएगा फिफ्टीन आएगा, एन का कितना आएगा फोर्टीन आएगा। इन सबको ऐड कर लेना गाइस, ठीक है, इन सबको ऐड करने में हम लोग एक्सपर्ट हैं, कर लेते हैं जरा, ठीक है, देख लो जरा, फोर प्लस फाइव नाइन, थर्टीन और नाइन ट्वेंटी, कितना हो जाएगा टू, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी टू और फिफ्टीन कितना हो जाएगा थर्टी सेवन, थर्टी सेवन और fourteen fifty one, nine sixties, eighty, eighty nine, eighty nine और ट्वेंटी कितना हो जाएगा one zero nine, one zero nine और ट्वेंटी कितना हो जाएगा one twenty nine, one twenty nine और नाइन कितना हो जाएगा one thirty eight, one thirty eight और वन थर्टी एट और ट्वेंटी नाइन कितना हो जाएगा जरा देख लेना, one six seven, one six seven is an option C. One six seven कौन से ऑप्शन में, ऑप्शन सी में। तो इतना टाइम लगना ही था इसमें, ऑप्शन भी बहुत ज्यादा क्लोज क्लोज थे, तो मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था आप लोगों को क्वेश्चन थोड़ा ज्यादा मेहनत कराने वाला है, ठीक है। हाँ, फ्राइटेंस में जितने भी सारे के सारे लेटर यूज हुए, ठीक है, बट मैंने देखा लेटर्स ना एक बार अगर निकाल लिया तो नेक्स्ट टाइम बहुत ईजी हो गया था निकालना। इजोटी का तो मैं बहुत प्रॉपर यूज करता हूँ, इजोटी का मैं इजोटी से कंपेयर, मुझे ऐसे याद नहीं है, ठीक है, इजोटी से अपने को याद किया, थोड़ा प्रैक्टिस से याद हो जाता है, ठीक है। अच्छा, एम थर्टीन पर आता है, एन फोर्टीन पर आता है, ओ फिफ्टीन पर आता है, ओ फिफ्टीन पर है तो उससे जस्ट पहले एन आएगा, फोर्टीन पर आएगा, उससे पहले एम आता है, थर्टीन पर आएगा, वो आपको याद करना है, प्रैक्टिस से वो सब चीजें याद हो जाएंगी, टेंशन लेने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं गाइस, ठीक है। अच्छा, ये वाला टाइप यहीं पर ही कवर होता है, ठीक है, हाँ ये वाला टाइप यहीं पर कवर होता है। अब अगली वीडियो में इसके और, और बचे हुए टाइप कवर करेंगे। महाराष्ट्र सीईटी में कैसे क्वेश्चन आते हैं वो देखेंगे हम अगले इसमें, जो बचा हुआ टाइप होगा वो डिस्कस करेंगे, और साथ में पीवाईक्यूज तो हम लोग डिस्कस करेंगे ही करेंगे, ठीक है। तो इस वाली वीडियो में इतना ही था, इसका पार्ट थ्री भी आएगा Coding-Decoding का, तो पार्ट थ्री में मिलते हैं। Do share these videos guys, इनको मैक्सिमम शेयर करो आप लोग, इनको शेयर करो। चैनल अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है, इनको सब, चैनल को सब्सक्राइब भी करो, ठीक है। और डेफिनेटली अभी जितने भी एग्जाम्स हमारे होते हैं मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जाम, उनके लिए सारे के सारे वीडियोस बहुत ही ज्यादा beneficial हैं, ठीक है guys. Thank you so much guys, have a nice day, ठीक है, बाय बाय।